नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ आप बहुत अच्छे होंगे। तो delhi police constable के बारे में बता दूं आपको, एक आरटीआई लगाई थी मैंने, एक क्या मैंने दो आरटीआई लगाई थी। आरटीआई का रिप्लाई जो है आपका आ चुका है। दोनों आरटीआई में कैसे लगाई थी, थोड़ा अलग-अलग किस्म की आरटीआई आरटीआई मैंने लगाई थी, जिसमें आपकी पहले मैंने पूछा था कि कितने बच्चों ने फॉर्म भरा है, तो उन्होंने वो भी बताया है मुझे, और क्यों कम जाएगी कट ऑफ इसके बारे में भी इसमें सारी बात करने वाले हूँ। तो वीडियो आपके लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाले है, तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए गाइस, ये आरटीआई मैंने लगाई थी, इसमें डेट वगैरह मैंने जो है मेंशन नहीं की है, मैंने यहाँ पे मिटा दिया है। तो ये आरटीआई मैंने सिर्फ इसमें एक ही क्वेश्चन पूछा था, एक क्वेश्चन पूछा था जिसका जो है तेरह तारीख को रिप्लाई आया था। मैंने इनसे पूछा था कि आ कितने जो कैंडिडेट हैं जिन्होंने पेपर जो दिया है, यानी पेपर दिया है उन वो कितने कैंडिडेट हैं। तो इन्होंने बताया है कि पंद्रह लाख पैंतीस हज़ार छः सौ छियासठ कैंडिडेट जो है आपके रिटर्न एग्जाम में अपेयर हुए थे delhi police constable examination 23 में, और कंडक्ट फॉर द आपका ये कराया गया था चौदह ग्यारह से लेकर तीन बारह दो हज़ार तेईस तक ये कराया गया था। तो इसमें मैंने सिर्फ यही पूछ पाया था क्योंकि जल्दबाजी में मैंने ये लगाई थी, तो इसमें इन्होंने बताया था कि इतने फॉर्म जो बच्चे हैं उन्होंने पेपर जो है दिया है। तो यहाँ पे इन्होंने ये चीज़ बताई है, लेकिन इससे मैं संतुष्ट नहीं था, तो मैंने दूसरी आरटीआई भी लगाई थी ताकि बच्चों को पूरी चीज़ें पता चल जाए। तो इस आरटीआई में मुझे इतना पता चला था कि कितने बच्चे जो है यहाँ पे जो अपेयर हुए थे, कितने बच्चों ने यानी रिटर्न टेस्ट दिया था, जो चौदह तारीख से लेकर तीन तारीख के बीच जो रिटर्न एग्जाम हुआ था। तो इसमें मुझे पता नहीं चल पा रहा था क्योंकि बीच में एक अफवाह, एक बात चली थी जिसमें बताया गया था कि पेपर कैंसिल हो गया पंजाब की साइड का, मैंने वीडियो बनाई थी उसमें, तो उसके बारे में मेरी हमें पता नहीं चल पा रहा था। लेकिन मैंने सोचा कि अब जो नई आरटीआई लगाएंगे दूसरी, उसमें इस चीज़ का जिक्र करेंगे। आपने यहाँ पे सारी चीज़ देख ली होंगी, तो बताता हूँ आपको क्या हमने दूसरे में क्या पूछा था। यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे दोनों का एकदम इन्होंने बताया, यहाँ पे ये भी तेरह तारीख को ही आई है इसका जो है यहाँ पे। तो आपको यहाँ पे एक चीज़ बता दूं, यहाँ पे मैंने पूछा था delhi police constable vacancy 2023, please यहाँ पे मैंने बताया था provide the number of the student appear for the written test should be category wise, यानी मुझे कैटेगरी वाइज बताइए कि कितने लोग यहाँ पे जो अपेयर हुए थे। तो यहाँ पे ये चीज़ मैंने पूछी थी। दूसरी मैंने पूछा था ड्यूरिंग में the vacancy written examination of some student were T जो है retaken, please provide the number of the student written exam जो है वर जो है रीटेकन इन विच जो है कैटेगरी जो आपका होता है कंडक्ट कराने का, इन विच जो है शिफ्ट द एग्ज़ाम वाज जो है कैंसिल हुआ था, जो कैंसिल एग्ज़ाम हुआ था उसके बारे में मैंने यहाँ पे बात की है कि जो एग्ज़ाम कैंसिल हुआ था उसके बारे में भी हमें बताइएगा कि किस तरीके से। तो मैंने यहाँ पे यहाँ पे प्लीज़ भी लिखा था और प्रोवाइड द जो आपका रीजन टेकन जो है examination again for the schedule, जो आपका दूसरे शेड्यूल है वो बताइएगा। तो यहाँ पे मैंने तीसरा सवाल पूछा था व्हेन, जहाँ पे पूछा था वी एग्जाम जो रिजल्ट ऑफ द आपका जो रिजल्ट होगा the vacancy written examination are they जो है कमिंग टिल टेन दिसंबर दो हज़ार छः, दस दिसंबर को जो डेट थी क्या उसका रिजल्ट आ जाना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे दस दिसंबर भी निकल चुका है, तो कोई एग्ज़ाम यहाँ पे अभी जो रिजल्ट नहीं आया है। यहाँ पे which vacancy in SSC will be जो है Declared written exam result when a week during the years 2023 में यहाँ पे मैंने पूछा था। और प्लीज़ टिल द यहाँ पे जो एसएससी एमटीएस की वैकेंसी आनी थी, यानी कि पुलिस उसकी जो है, तो उसको इसके बारे में मैंने यहाँ पे पूछा था। अब इन्होंने उसके बारे में बताया क्या है, ये बात कर लेते हैं। ये मैंने इतनी सारी चीज़ें पूछ तो ली बच्चों, लेकिन उन्होंने इसमें कितना बताया है हमको कितना नहीं, वो चीज़ मायने रखती है, क्योंकि यहाँ पे इन्होंने पूरी चीज़ें हमें नहीं बताई हैं। हालांकि हम 10 सवाल भी पूछ लेते जब भी नहीं बताते। ये यहाँ पे आपको बता दूँ मैं, यहाँ पे इन्होंने बताया, देखिए यहाँ पे टोटल एग्जाम यहाँ पे बताया, एग्जाम कंडक्ट करने वाले बच्चे जो है इतने हैं। यहाँ पे delhi police constable examination 2023 यहाँ पे आपको बता दिया है। और यहाँ पे इन्होंने बताया है जो कंडक्ट कराया गया था 14/11 से 3/12/2023, कैटेगरी वाइज जो है डेट फॉर अप्रूव्ड, यानी कि यहाँ पे इन्होंने बताया है कैंडिडेट आर नॉट, यहाँ पे इन्होंने इसको नहीं बताया, यानी मेंशन नहीं किया है यहाँ पे वाइज ऑफ सीपीओ। यहाँ पे इन्होंने ये चीज़ सारी नहीं बताई है हमको, यानी कि इन्होंने सिर्फ एक ही चीज़ बताई है बच्चों हमको कि 15,35,666 बच्चे यहाँ भी इन्होंने बताया है कि जो टेस्ट रिटर्न दिया है। और कैटेगरी वाइज इन्होंने हमें कुछ भी नहीं बताया है, ना ही इन्होंने हमें बताया है कि रिजल्ट के बारे में कोई नोटिस इन्होंने बताया है, ना ही इन्होंने हमें नई वैकेंसी के बारे में बताया है, ना ही इन्होंने हमको ये चीज़ बताई है कि पेपर दोबारा कंडक्ट आपने कौन कौन सी शिफ्ट का कराया था। इन्होंने कोई भी और जानकारी यहाँ पे हमें नहीं दी थी। हालांकि मैंने ये आरटीआई इसलिए लगाई थी कि सारी जानकारी हमें मिल जाए, लेकिन ये जानकारी तो मुझे पहली आरटीआई से भी मिल रही थी, लेकिन इन्होंने दूसरी जो मैंने लगाई है उसमें इन्होंने ज़्यादा हमें रेस्पॉन्स नहीं दिया है। शायद इनका कुछ आप समझ सकते हैं, सब जो है कुछ चीज़ें जो होती हैं जो गुप्ती रहती हैं, यानी वो हाइड कर देते हैं। तो यहाँ पे इन्होंने सिर्फ इतना बताया कि इतने कंडक्ट जो आपके कैंडिडेट हैं उन्होंने इतना जो है एग्ज़ाम कंडक्ट कराया है उनका, इतने बच्चे वहाँ पे जो है पहुँचे हैं एग्ज़ाम देने। तो गाइस ये थी आज की हमारी वीडियो। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा।